Hello everyone, welcome to best law tricks. आज हम करने जा रहे हैं डिफेमेशन के प्रोविजंस, ठीक है। साथ ही साथ इसका मैं एक वीडियो लिंक प्रोवाइड कर दूंगी डिस्क्रिप्शन पे, जिसको आप कर लीजिएगा, जो कि आपको बेयर एक्ट के प्रोविजंस को याद करने में, रटने में tricks प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो आपको जब वो याद हो जाएगा, उसके आगे जब आप ये प्रोविजंस करोगे, जिसमें आप केस लॉज वगैरह करोगे, आपके लिए इजी हो जाएगा। तो अगर ये दोनों वीडियोस आप कपल करके पढ़ोगे तो आपका जो ये टॉपिक है related to defamation under Indian Penal Code cover हो जाएगा। अब हम स्टार्ट करते हैं। डिफेमेशन कौन से सेक्शन से कौन से सेक्शन तक आता है? 499 से लेकर के 502, ठीक है। थर्ड लास्ट प्रोविजन में आता है ये डिफेमेशन, ठीक है। थर्ड लास्ट, लास्ट आता है, लास्ट आता है अटेम्प्ट। पर अब अभी हम करते हैं डिफेमेशन। अब जनरल इंट्रोडक्शन दे दूं मैं डिफेमेशन का। डिफेमेशन पढ़ाने से पहले आपके दिमाग में आएगा सबसे पहले कि क्या ये, अ, डिफेमेशन, अ, हो सकता है अंडर IPC. तो एक केस है Subramanian Swamy versus Union of India. इसमें क्या है, constitution validity of the offence of criminal defamation was challenged, ठीक है। इसमें आपको पता चल गया है, ये केस में आपको, अ, एंड में आपको नाम भी पता चलेगा क्या है इस केस का नाम, ठीक है। Subramanian Swamy versus Union of India 2016 का केस है। इसमें अपहेल्ड किया गया है इसकी वैलिडिटी। क्यों अपहेल्ड की गई वैलिडिटी? सबसे पहले आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आना चाहिए, क्यों डिफेमेशन कौन से आर्टिकल में आता है? आर्टिकल क्या है? ग्रंट नॉर्म है हमारे बाकी सारे, अ, एक्ट्स का, ठीक है। तो कौन से उसमें आता है? ये आता है आर्टिकल 21, ठीक है, राइट टू लाइफ। अगर आपके पास लाइफ है, ठीक है, अगर आप जी रहे हो तो आप किसी एनिमल के तरह नहीं जी रहे हो, आप एक पर्सन हो, खुद में आप एक पर्सन हो, तो उसमें आपके पास राइट टू लाइफ के अंडर ये भी आता है कि आप अपने रेपुटेशन को भी बचा सको। डिफेमेशन क्या है? आप दूसरे की नजर में, ठीक है, थर्ड पर्सन की नजर में किसी एक पर्सन की आप क्या कर रहे हो, रेपुटेशन कम कर रहे हो, उसकी नजर में होना चाहिए, ये नहीं कि आप उसी के सामने बोल रहे हो, थर्ड पर्सन तक वो बात कम्युनिकेट ही नहीं हो रही है। हालांकि ये हम करेंगे। अब ये मैंने ऊपर भी लिखा ही हुआ है वाई में कि law protects man's reputation. Law क्या करता है, एक मैन की सिर्फ बॉडी ही नहीं, रेपुटेशन भी प्रोटेक्ट करता है, बॉडी और प्रॉपर्टी नहीं, रेपुटेशन भी प्रोटेक्ट करता है, तो वो भी डिफेमेशन में आ जाता है, क्योंकि reputation is also a kind of property, ठीक है। प्रॉपर्टी मान लो, कुछ भी मान लो, reputation is also kind of property, it's not exactly property, ठीक है। अब हम डिफेमेशन में कर चुके हैं। ऑफेंस ऑफ डिफेमेशन में अब हम क्या करेंगे, एसेंशियल्स वगैरह करेंगे, जो कि सेक्शन नंबर 499 में है। एसेंशियल्स करने से पहले हम ये देखेंगे, अ, हाँ एसेंशियल्स ही कर लेते हैं, चलो स्टार्टिंग में। सबसे पहले आता है एसेंशियल्स। एसेंशियल्स कौन से सेक्शन में है? 499 में है। स्टार्ट करते हैं इसे। फर्स्ट एसेंशियल है हुएवर बाय वर्ड्स, कोई शब्द होने चाहिए, या फिर कुछ ऐसा होना चाहिए कि सामने वाले को क्या होना चाहिए, कोई कम्युनिकेशन होना चाहिए। कम्युनिकेशन जरूरी नहीं है कि सिर्फ शब्दों से होता है, आप कई बार कुछ लोगों का मजाक या कुछ ऐसे सिर्फ इशारे से कर देते हो, ठीक है। तो हुएवर बाय वर्ड्स स्पोकन, बोल के करो, ठीक है, intended to by, to be read, ठीक है, यानी कि आप किसी को लेटर लिखो और सोचो कि ये तो पढ़ेगा ही पढ़ेगा। बाय साइंस, ठीक है, साइंस, साइंस क्या होते हैं, एग्जैक्टली वर्ड्स नहीं होते हैं बट कम्युनिकेशन होता है, ठीक है, या फिर बाय विजिबल रिप्रेजेंटेशन, ठीक है, आप क्या करो, मेक, अब इन सब के साथ आप क्या करो, मेक करो या पब्लिश करो। मेक और पब्लिश करने का मतलब क्या है कि सामने थर्ड पर्सन को क्या करो, कम्युनिकेट करो, ठीक है, यानी कि क्या लिखा है इसमें, it must be communicated to some other person, किसी और इंसान को कम्युनिकेट होना चाहिए, अदर पर्सन। जरूरी नहीं है ए और बी, ए और बी के बीच की बात जो है वो थर्ड पर्सन को जानी चाहिए, ठीक है। एनी इम्प्यूटेशन मेक्स और पब्लिशेस इम्प्यूटेशन, इम्प्यूटेशन क्या हो गया, यही सब हो गया कंसर्निंग एनी पर्टिकुलर पर्सन, ठीक है। ये पर्सन सिर्फ पर्सन नहीं है, पर्टिकुलर पर्सन है कि अरे तूने सी को देखा, ठीक है, तो सी के बारे में बात हो रही है, ये नहीं कि ये पूरी, ये सब लोग ही खराब हैं, जैसे कि, अ, ऑल मेन आर डॉग्स, ठीक है, ऐसी एक स्टेटमेंट बोलते हैं लोग, तो वो पर्टिकुलर पर्सन से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल बोल देगा C is, C is a dog, ठीक है, ये पर्टिकुलर पर्सन से रिलेटेड है, ये क्या हो गया, एक तरह से थर्ड पर्सन को आप बोल रहे हो तो डिफेम कर रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद आ गया, अब क्योंकि ये सीआरपीसी में है तो इसमें इंटेंशन और नॉलेज वगैरह तो होगा ही। अब इसमें इंटेंशन किस चीज की है ये देखते हैं। इंटेंशन है टू हार्म, क्या कर रहे हो, टू हार्म, ठीक है। इंटेंशन आपका है कि सामने वाले को एक हार्म पहुंचाना है, ठीक है, ठेस पहुंचानी है, विद नॉलेज एंड बिलीफ की that such imputation will harm the reputation. पहला तो क्या है, आपका इंटेंशन है कि हार्म करना है। दूसरी चीज है कि अगर आप सिर्फ इंटेंशन हार्म करना नहीं है पर आपको पता है कि ये करने से क्या होगा, सामने वाले की, अ, imputation will harm, this imputation will harm the reputation of such other person, ठीक है, ये भी आपको पता चल गया। अब नेक्स्ट इसके बाद एक और चीज आती है, इसका एक एक्सप्लेनेशन है, एक्सप्लेनेशन नंबर 4 ऑफ 499, जो कि बात करता है directly indirectly in the estimation of others lowers the moral intellectual character of that person. क्या मतलब है, किस चीज का मतलब है ये? ये मतलब है इम्प्यूटेशन विल हार्म का मतलब। एक सेकेंड में आपको ये पूरा स्क्रीन में ले आती हूँ। हाँ, ये आ गया। ये एक्सप्लेनेशन किस चीज का है, इम्प्यूटेशन का है ये एक्सप्लेनेशन, ठीक है। इम्प्यूटेशन का मतलब क्या होता है कि सामने वाले की डायरेक्टली इनडायरेक्टली कोई ऐसा एस्टिमेशन जो कि क्या करेगा, लोअर कर देगा, लोअर्स द मॉरल या फिर intellectual character of that person, कि बोल देगा अरे ये तो बेवकूफ है, क्या हो गया, लोअर हो गया, ठीक है, ऑफ दैट पर्सन किस चीज का लोअर कर देगा, रिस्पेक्ट ऑफ कास्ट, उसका क्रेडिट, या फिर उसको बोलेगा कि आपकी जो बॉडी है, ठीक है, body is believe to be loathsome और डिस्ग्रेसफुल, ठीक है, बॉडी शेमिंग, ठीक है, बॉडी शेमिंग के अंडर इसको ले सकते हो, हालाँकि ये बहुत छोटा एस्पेक्ट नहीं है, इसका एम्बिट बहुत बड़ा नहीं है, एक पर्टिकुलर चीजों से रिलेटेड है, ठीक है। रिस्पेक्ट ऑफ कास्ट कि अरे ये तो इस जाति का है, या फिर उसका क्रेडिट अरे ये तो ऐसा है, या जो उसका क्रेडिट लोअर करे, क्रेडिट पैसों से रिलेटेड नहीं है, क्रेडिट लोअर करे। देन बॉडी जो कि उसकी लोथसम या फिर डिसग्रेसफुल है, अच्छी नहीं है, ठीक है, इस चीज से रिलेटेड है। इंप्यूटेशन का मतलब भी आपको समझ में आ गया। नेक्स्ट एंड लास्ट आता है रेपुटेशन। रेपुटेशन क्या है? It depends upon attributes which others believe. मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोला था कि आप खुद में बिलीव करते हो वो बात अलग है, दूसरी चीज ये है कि आप दूसरों को बिलीव करवाते हो वो बात अलग है। तो आपको सबका मतलब समझ में आ गया, रेपुटेशन का, इम्प्यूटेशन का, ठीक है, पब्लिशेस का, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड्स, वर्ड्स में भी आपको समझ में आ गया कि वर्ड्स वगैरह का मतलब क्या है। अब इसके बाद हम आते हैं एक्सप्लेनेशन में। कितने एक्सप्लेनेशन है इसमें? चार एक्सप्लेनेशन है। एक हम ऑलरेडी पीछे कर चुके हैं जिसका क्या मतलब है, इम्प्यूटेशन, ठीक है। ऐसे ही बना देती हूँ ताकि आपको याद हो जाए। इम्प्यूटेशन के बारे में बताया है। फर्स्ट एक्सप्लेनेशन बात कर रही है डिसीज्ड पर्सन के बारे में, ठीक है। डिसीज पर्सन से रिलेटेड क्या है कि अगर आप कोई स्टेटमेंट दे रहे हो वो किसी डिसीज पर्सन से रिलेटेड है, तो क्या वो स्टेटमेंट, अ, डिफेमेशन में आएगी? डिसीज पर्सन से रिलेटेड है अगर तो, तो इसमें यही बोला गया है कि हाँ वो जो स्टेटमेंट है वो इम्प्यूटेशन में आएगी, ठीक है, वो डिफेमेशन में आएगी। पर क्यों आएगी? इसलिए क्योंकि वो उसके फैमिली को भी क्या करती है, एफेक्ट करती है, तो वो क्या हो जाएगा, वो इम्प्यूटेशन में आएगी, कवर करेगी, ठीक है। तो डिसीज पर्सन हो गया, it will be hurtful to the feelings of the family और अदर रिलेटिव्स। सेकेंड इसके बाद क्या आ गया, कंपनी एसोसिएशन कलेक्शन, ठीक है। देखो ये है डेड पर्सन, ये हो गया नो पर्सन, पर्सन यानी कि in the eyes of law या फिर जुडिशियल पर्सन मान लो, but not a living person. Company association collection, ठीक है, ये इस चीज में आ गया। तो इसमें हम किस बारे में बात करें, कंपनी एसोसिएशन कलेक्शन जो है, the identity of the company और एसोसिएशन मस्ट बी एस्टैब्लिश्ड। देखो कंपनी एसोसिएशन कलेक्शन में इसमें ये बात की गई है कि डिफेमेशन होगा, इसमें भी क्या है, डिफेमेशन नहीं होगा, इसमें भी होगा डिफेमेशन, बट क्या है उनकी एक पर्टिकुलर आइडेंटिटी होनी चाहिए। डिफेमेशन का सोल क्राइटेरिया यही है कि आप किसी की आइडेंटिटी को हर्ट कर रहे हो, आप किसी पर्सन को हर्ट कर रहे हो, किसी, किसी के रेपुटेशन को हर्ट कर रहे हो। रेपुटेशन होने के लिए क्या च-, होना चाहिए, एक आइडेंटिटी होनी चाहिए, यानी कि आपका नामकरण, आइडेंटिटी, प्रॉपर आइडेंटिटी। और कंपनी एसोसिएशन और कलेक्शन की रेपुटेशन को डिफेम करने के लिए क्या होना चाहिए, उनकी एक प्रॉपर आइडेंटिटी जो है स्टैब्लिश होनी चाहिए, ठीक है। एक्सप्लेनेशन टू समझ में आ गया। अब इसमें एक केस लिख लो, अ, नरसिम्हा वर्सेस टीवी चोकप्पा, ठीक है। नरसिम्हा, नरसिम्हा, नरसिम्हा तो आपको पता ही है इसकी स्पेलिंग क्या होती है। चोकप्पा की स्पेलिंग मैं बता देती हूँ, टीवी चोकप्पा, डबल के है अप्पा, ठीक है। नरसिम्हा भी लिख देती हूँ, ठीक है, Narasimha versus TV Chowkappa, it discuss the scope of explanation to. Court ने क्या किया था, कोर्ट ने क्या हेल्प किया था, defamatory imputation against the company और collection of a person falls within the definition of defamation. ठीक है, इससे ज्यादा और कुछ नहीं किया था। नेक्स्ट इसके बाद आ जाते हैं हम एक्सप्लेनेशन थ्री पे। एक्सप्लेनेशन थ्री किस बारे में बात कर रहे हैं, ऑल्टरनेटिव या फिर आयरॉनिक स्टेटमेंट से रिलेटेड। ठीक है, अगर इम्प्यूटेशन किस फॉर्म में है, बाय वर्ड्स, अब हमने जहां पे वर्ड्स किया था ना, बाय वर्ड्स, जेस्चर, ये सब चीजें, उसमें एक चीज और ऐड कर दो, ऑल्टरनेटिव और आयरॉनिक स्टेटमेंट्स। ठीक है, इस चीज को ऐड कर दो। एक्सप्लेनेशन फोर को हम ऑलरेडी कर चुके हैं, इम्प्यूटेशन। इसमें क्या है, imputation is said to harm a person reputation unless that imputation directly और indirectly in the estimation of others lowers the moral और इंटेलेक्चुअल कैरेक्टर। इसको हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं और डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। अब हमने चार एक्सप्लेनेशन कर ली है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो अभी रह रही है वो ये है दस एक्सेप्शंस। अब ये जो दस एक्सेप्शंस हैं, मैंने इनको चार कैटेगरी में बहुत अच्छे से आपको डिवाइड करवाया था पिछले वीडियो में, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे प्रोवाइड किया है। मैं उन्हीं चार कैटेगरी को करके आपको उसमें बताऊंगी कि कैसे है। पहले में तीन कैटेगरीज हैं, दूसरे में तीन कैटेगरीज है, बाकी दो में दो दो है। ठीक है, तो I hope आपको ऐसे दस पूरा समझ में आ जाए। पहले तीन एक्सेप्शंस हम जिस टाइटल के अंडर रखेंगे उसे हम बोलेंगे पब्लिक या फिर ट्रुथ, ट्रुथ से रिलेटेड। अगर आप सच बोल रहे हो, ठीक है, अगर आपकी जो इम्प्यूटेशन वगैरह है वो सही है या फिर पब्लिक से रिलेटेड है, तो हम उसको इसके अंडर, अ, कवर करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहला आ गया imputation of truth which public good requires to be made और पब्लिशेस। ठीक है, इम्प्यूटेशन क्या है, किस चीज का, ट्रुथ है फॉर पब्लिक गुड। ठीक है, ट्रुथ फॉर पब्लिक गुड। ठीक है, इतना, इतना बस याद रखना। इसमें क्या है, if a true statement has been made और published for the public good then it will not amount to offence of defamation. क्यों नहीं होगी? It is pertinent to note that the truth of the statement need not be proved literally but it must be substantially proved. तो सबसे पहले क्या है, अगर सच है और पब्लिक के लिए है तो फिर जरूरी है। ठीक है, इसको याद करने का प्रोसीजर मैंने आपको ऑलरेडी पिछले वीडियो में दिखा दिया, तो इसमें मैं अभी उस चीज पे ज्यादा फोकस नहीं करूंगी, एक्सप्लेनेशन पे करूंगी। और ये भी देखना है कि जो ट्रुथ है उसको कैसा, उसकी प्रूफ कैसी होनी चाहिए। ठीक है, उसका क्या होना चाहिए, it need not be proved literally but it must be substantially true. ठीक है, नेक्स्ट इसके बाद जो सेकंड आ जाता है वो है public conduct of public servants. इसमें क्या है, public conduct of public servants. अब देखो, एक है सच बोल रहा है, दूसरा क्या है, पब्लिक, पब्लिक के लिए सच बोल रहा है। अब पब्लिक के लिए अच्छा कौन कर रहा है, सर्वेंट्स कर रहे हैं, पब्लिक सर्वेंट्स। तो इसमें क्या है, opinions are protected if they are made against public servants in their public duties. For example, A एक पब्लिक सर्वेंट है, ठीक है, तो पब, उस पब्लिक सर्वेंट के लिए, उस पब्लिक सर्विस से रिलेटेड आप कुछ बोलोगे, अपना क्या करोगे, ओपिनियन दोगे, ठीक है, तो ठीक है, वो डिफेमेशन के अंडर नहीं आ जाएगा। Therefore any fair criticism comments have been immunised if made with good faith. यानी कि इसमें क्या आ गया, क्रिटिसिज्म, ठीक है, क्रिटिसिज्म, ये सब चीजें कवर हो गई हैं। नेक्स्ट इसके बाद है conduct of any person touching any public question, ठीक है, कंडक्ट क्या है किसी भी इंसान का टचिंग एनी पब्लिक क्वेश्चन। अब आप क्या कर रहे हो, ट्रूथ बोल रहे हो किसी पब्लिक सर्वेंट के सामने, ठीक है, किस चीज से रिलेटेड, कोई पब्लिक क्वेश्चन से रिलेटेड, ठीक है। अब आपको ये सीरीज याद हो गई। अब मैं आपको इसमें बताती हूँ, when any statement is made in good faith regarding any public question it is protected under third exception, ठीक है, ये क्या है, थर्ड एक्सेप्शन है, आपको पता चल गया है। अब इसमें एक केस है, जरूरी नहीं उसको याद करो, बट मैं बता देती हूँ, Jawaharlal Darda versus Manoharrao Ganpatrao Kapiskar. A publisher who published a statement against the minister regarding the misappropriation of government money was held not guilty of the offense of defamation. Defamation में पब्लिक ट्रूथ से रिलेटेड आप क्या देखोगे, गवर्नमेंट सर्वेंट्स, पॉलिटिशियंस, इन सब का देखोगे, ठीक है। तो इसमें केस का नाम क्या है, जवाहरलाल दारदा वर्सेस क्या है, मनोहर राव गणपत राव कपीसकर, ठीक है। ये वाला केस मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँगी। नेक्स्ट इसके बाद आ जाते हैं हम लोग सेकंड पॉइंट पे। पहला हम लोग ने क्या किया है, ट्रुथ, ठीक है। तो हमारा ये जो ट्रुथ है इसको कवर कर लिया है। तो हमने तीन एक्सेप्शंस कर लिया है, पब्लिक से रिलेटेड कुछ कर रहे हो। अब आप क्या कर रहे हो, पब्लिकेशन कर रहे हो। वो जो ट्रुथ है वो क्या होना चाहिए, पब्लिकेशन होनी चाहिए उसकी। तो इसमें क्या है, पब्लिकेशन में किस चीज में आता है, सबसे पहले कौन सा publication, reports of proceedings of court, ठीक है। कोर्ट की जो प्रोसीडिंग्स वगैरह है उससे रिलेटेड आ जाता है। अब कोर्ट में जा रहे हो आप तो सबसे पहले कोर्ट्स आ जाता है आपके लिए, ठीक है। पब्लिकेशन ऑफ रिपोर्ट्स जो कि हाईलाइट करते हैं proceedings of the court, it will not amount to the offence of defamation. इसको आप लिखते जाओ, it will not amount to the offence of defamation. Explanation of the, इस एक्सेप्शन को जो एक्सप्लेनेशन है वो क्या इनंसिएट करता है, डेफिनेशन ऑफ द कोर्ट। अब कोर्ट क्या है, ठीक है, कोर्ट की डेफिनेशन क्या है, justice of the peace or other officer holding an inquiry in open court preliminary to a trial in a court of justice is a court. क्या है court, justice of the peace और अदर ऑफिसर, एक या तो जस्टिस हो गया या तो दूसरा क्या हो गया, कोई और ऑफिसर हो गया जो कि क्या करे, इंक्वायरी कर रहे हैं, हेल्ड कहाँ पे कर रहे हैं, ओपन कोर्ट में, ठीक है, प्रीलिमिनरी टू अ ट्रायल जो कि एक ट्रायल से पहले जरूरी है, in a court of justice is a court, ठीक है, आपको समझ में आ गया। और जो उसकी रिपोर्ट होनी चाहिए वो कैसी होनी चाहिए, रिपोर्ट पे भी अंडरलाइन करो, रिपोर्ट कैसी होनी चाहिए, फेयर होनी चाहिए, and it should not only reflect one side of the proceedings but दोनों साइड, ताकि बायसनेस जो है वो क्रिएट ना हो।
नेक्स्ट इसके बाद आ जाता है मेरिट्स ऑफ केस में, ठीक है। मेरिट्स ऑफ केस आप क्या कर रहे हो, components of cases, merits of cases आप पब्लिश कर रहे हो। कोर्ट में जाकर के आप क्या देख रहे हो, मेरिट्स ऑफ केस पब्लिश करना है। दूसरा आप पब्लिश क्या कर रहे हो, प्रोसीडिंग्स। प्रोसीडिंग्स में आप केस के बारे में बताओगे ना, तो उसमें क्या है, कमेंट्स, ओपिनियंस जो भी मेरिट से रिलेटेड है आर नॉट कंसिडर्ड डिफेमेटरी। नेक्स्ट इसके बाद आ जाता है मेरिट ऑफ पब्लिक परफॉर्मेंस। अब आप एक प-, कोई परफॉर्मेंस हो रही है, पब्लिकली हो रही है, तो आप उसके बारे में ओपिनियन दे सकते हो, इसमें कोई ऐसा दो राहें नहीं है कि आप वो डिफेमेशन हो जाएगा। मेरिट से रिलेटेड आप बात कर रहे हो तो वो, अ, इसमें आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलती हूँ कि हाँ मुझे इसकी बुक जो है एकदम बेकार लगी, ठीक है, एंड इनडिसेंट लगी, for he is a weak man and libertine, ठीक है। A is not within this exception in as much as the opinion which he expressed of Z's character is an opinion and not founded on Z's books. मान लो अगर मैं बोलूं कि Z, इसकी जो बुक है वो बहुत खराब है और ये खराब इंसान है, बुक खराब है, ठीक है, डिफेमेशन के एक्सेप्शन में, खराब इंसान है डिफेमेशन के एक्सेप्शन में नहीं आता है। तो आई होप आपको ये समझ में आया हो। अब इससे रिलेटेड एक केस है, इस केस का आप नाम नोट डाउन कर लो, ठीक है। इस केस का नाम क्या है, MP Pillai versus MP Chacko. इसमें किस बारे में बात हुई थी, ये इस बारे में बात हुई थी that in case of any published material the complete text is to be taken into consideration. यानी कि इसमें क्या है, कंप्लीट टेक्स्ट, ये नहीं कि इसने इसको ऐसे बोला, ठीक है, आगे होगा क्यों बोला, कैसे बोला, वो मतलब पूरी स्टेटमेंट जो है वो ली जाएगी यार, आधी अधूरी चीज से, अ, आप जुर्म जो है वो साबित नहीं कर सकते हो, ठीक है। इसमें कोर्ट ने क्या बोला, अ, आर्टिकल वगैरह कोई भी अगर पब्लिश हुआ है तो उसको कैसे पूरा भी रे-, पूरा रेड किया जाएगा, so as to measure its impact, ठीक है। क्यों पूरा रेड किया जाएगा, टू मेजर इम्पैक्ट, ठीक है, इम्पैक्ट वगैरह मेजर करने के लिए किया जाएगा, ठीक है। तो इतना आपको समझ में आ गया। पब्लिकेशन क्या है हमारा, सेकंड है, इसमें कितने, अ, हो गई हैं एक्सेप्शंस, अ, 4, 5, 6, ठीक है। अब दोनों में दो और पॉइंट्स में दो दो बची हैं। ये पॉइंट किस बारे में बात कर रहा है, ऑथराइज स्टेटमेंट्स के बारे में, ठीक है। इसमें क्या क्या है, 7 और 8 है, ठीक है, इसमें 7 और 8 एक्सेप्शंस है। सबसे पहले क्या है, सेंशर इन गुड फेथ, ठीक है, सेंशर लगा दो, ठीक है, गुड फेथ से related. Censure pass by a person in authority is included within the exceptions if the following conditions are fulfilled, ठीक है। ऑथराइज स्टेटमेंट्स है, ऑथराइज पर्सन क्या करेगा, सेंशर लगाएगा, तो वो स्टेटमेंट जो बाकी सेंशर हटा करके दी जाएँगी वो क्या है, ऑथराइज स्टेटमेंट मानी जाएँगे। किसमें दी जाएँगी वो, और सेंशर कब लगाओगे आप, गुड फेथ में। अब सेंशर, अ, की कंडीशंस क्या क्या है, person is in authority over other by a law और by means of any lawful contract, ठीक है। लीगली वो पर्सन ऑथराइज्ड है, डिक्टेटर नहीं है, ठीक है, पहली चीज तो हो गई, लिखते जाओ। सेकंड क्या है, censure is passed in good faith, good faith में पास हुआ है, ठीक है, एक इसका पॉइंट हो गया। नेक्स्ट क्या है, censure relates to the matter to which the lawful authority relates.
ठीक है, एक legal ऑफिसर है, वो law से रिलेटेड अगर मतलब एक मान लो एक कंज्यूमर ऑफिसर है, वो कंज्यूमर से रिलेटेड कुछ बोलता है तो वो क्या होगा, उस चीज से रिलेट करता है, तभी उसकी अथॉरिटी है वहाँ पे। अगर वो किसी और चीज से रिलेटेड अपना आ, कुछ ऑथराइज करते हैं, अनऑथराइज करते हैं, तो उससे रिलेटेड मतलब वो उनके एम्बिट में नहीं आता है। ठीक है, तो आई होप ये कवर हो गया हो। सेकेंड आता है एक्यूजेशन इन गुड फेथ, ठीक है, टू ऑथराइज पर्सन। अब इसमें क्या है, if an accusation is made against any person in good faith then it does not amount to defamation when the person making the accusation has lawful authority over the other. ठीक है, अब इसका मतलब क्या है, A in good faith accuses Z before a magistrate then it will exempted under this part. यानी कि क्या है, आप किसी को अक्यूज कर रहे हो गुड फेथ में कि सर इसने ये ऐसे ऐसे किया है और गुड फेथ में आप कर रहे हो, तो ठीक है, इसको इसके अंडर फॉल कर सकते हो एक्सेप्शन में। बट इसका एक केस है, इस केस का नाम देख लो आप, क्या है इसका नाम, एमसी वर्गीज, ठीक है, वर्सेस टीजे पोन्नन। ठीक है, अब इसमें किस बारे में कवर किया गया था, इसमें आ, बोला गया था the judgment address the question of whether communication between husband and wife, किसके बीच में है, हस्बैंड और वाइफ के बीच में जो स्टेटमेंट हुई है वो क्या है, वो प्रिविलेज्ड है कि नहीं, इस बारे में बात हुई थी। तो ये किस सेक्शन से रिलेटेड है, इसी इसी एक्सेप्शन से रिलेटेड है यार, एट्थ एक्सेप्शन से रिलेटेड है। सुप्रीम कोर्ट ने इसमें क्या बोला गया था, इसमें बोला था कि four ninety nine was exhaustive and nothing should be permitted beyond its exception. क्या है ये, इसमें सब कुछ दिया गया है, आप इससे बाहर जाने की आपको कोई जरूरत नहीं है। अब इसमें इस केस से रिलेटेड क्या बोला था, A person making libelous statement in his complaint filed in court is not absolutely protected in a criminal proceeding for defamation. आप जज साहब के सामने जाकर के क्या कर रहे हो, कंप्लेन कर रहे हो कि ए ने आपके साथ ऐसे किया, ठीक है, ए ने आपके साथ ऐसे किया, ये क्या है, कंप्लेन है, ठीक है। तो जज साहब जरूरी नहीं है कि आपको बोल दे कि अरे ठीक है मासूम आदमी है, छोटा बच्चा है, कंप्लेन ही तो किया है, ठीक है, टू क्लास में तो आप हो नहीं, है ना, उससे रिलेटेड है ये। For under the eighth exception and the illustration to section 499, the statements are privileged only when they are made in good faith. किसमें होनी चाहिए, गुड फेथ में होनी चाहिए, ठीक है, यही एक मेन पॉइंट है गुड फेथ। अब गुड फेथ और बोनाफाइड से रिलेटेड आगे एक केस law है, वो मैं आपको आगे कराती हूँ जब ये सारी एक्सेप्शंस कंप्लीट हो जाएँगी गुड फेथ से रिलेटेड। नेक्स्ट इसके बाद मैंने जो और डिफ्रेंशिएट किया है वो है गुड समारिटन से रिलेटेड, कि आपको क्या है, किसी के बारे में किसी का कुछ अच्छा करना है, ठीक है, आप किसी मतलब आप सामने वाले का भला चाहते हो, इस वजह से आप कोई ऐसी स्टेटमेंट कर रहे हो गुड फेथ में, ठीक है, बट वो क्या है, वो गलत है, यानी कि आपके नॉलेज में नहीं है, आप गुड फेथ में कर रहे हो पर कुछ ऐसा गलत काम कर रहे हो जिसकी वजह से सामने वाले को डिफेमेशन कॉज हो रही है, बट क्या है वो गुड फेथ में है तो उसको एक्सेप्शन में ला दिया है। पहला क्या है, इम्प्यूटेशन, ठीक है, imputation for protection of interest, किस चीज से रिलेटेड इम्प्यूटेशन है, फॉर प्रोटेक्शन ऑफ इंटरेस्ट। इसमें देख लो क्या है इम्प्यूटेशन, पहला तो क्या है गुड फेथ में की गई है, for the protection of interest of the person who is making it और फॉर एनी थर्ड पार्टी। पहला क्या है, अगर ए है ये जो इंसान है ये इम्प्यूटेशन कर रहा है या तो अपने लिए या तो थर्ड पार्टी के लिए, तो वो क्या है, वो प्रोटेक्टेड है अगर वो गुड फेथ में कर रहा है। It will not amount to defamation. Example क्या है, a magistrate in making a report to his own superior officer cast an imputation on the character of Z, ठीक है। Here if the imputation is made in good faith and for public good, A is within the exception. Public good और गुड फेथ में किया गया है तो ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद आ जाता है कॉशन इन गुड फेथ, ठीक है, ठीक है, conveying caution in good faith. अब ये क्या है, लास्ट एक्सेप्शन है। And if a caution is conveyed, ठीक है, कॉशन कब आता है, लास्ट में आता है, वैसे ही caution in good faith conveyed for the good of another person और for the public good, then the caution communicated in good faith is covered under the exception. कहाँ है कॉशन कवर्ड है, under the exception. The burden of proof is on the person conveying the caution that it is made in good faith and for the public good. Caution आप दे रहे हो किसी इंसान को तो बोल दोगे कि अरे ये तो बहुत खराब इंसान है, उसको तुम पैसे मत दो। इसमें इंपॉर्टेंस क्या है कि आप उसको कॉशन दे रहे हो कि यार आप उसको पैसे मत दो, आपके पैसे फंस जाएँगे। तो ये क्या है, वही प्रूफ करेगा कि अरे मेरे भी पैसे इसने फंसा रखे थे, बर्डन ऑफ प्रूफ क्योंकि आप में है, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद बात आती है गुड फेथ या फिर बोनाफाइड से रिलेटेड, ठीक है। इसमें बहुत इंपॉर्टेंट केस है ये, आप इस केस को लिख लेना, Chaman Lal versus state of Punjab 1970 का केस है ये, ठीक है, जो कि गुड फेथ और बोनाफाइड इंटेंशन से रिलेटेड बात करता है। इसमें कोर्ट ने क्या किया गया था, कुछ ऑब्जर्वेशन की गई थी। The alleged accused जो भी इसमें था वो पनिश किया गया था दो महीनों के लिए। सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, following basis of proving good faith and bonafide दिया। कितने पॉइंट्स है इसमें, पाँच पॉइंट है, लिखते जाओ, मैं आपको डिक्टेट करती हूँ। पहला क्या है, circumstances under which the letter was written और वर्ड्स वाज अटर्ड, ठीक है, कि आप के सर्कमस्टांसेस क्या थे जब आपने ऐसा बोला, ठीक है। मान लो आप किसी को कॉशन दे रहे थे, मान लो मतलब गुड फेथ ही है, सर्कमस्टांसेस क्या होते हैं, गुड फेथ होते हैं। सेकंड क्या है, whether there was any malice, good faith का मतलब ही है एब्सेंस ऑफ मैलिस। थर्ड है whether the accused made an inquiry before he made the allegation. अगर अक्यूज ने इंक्वायरी कर ली है, मतलब उसका जो एलिगेशन है या फिर गुड फेथ वाला पोर्शन है वो तो हिंडर हो गया है ना, उससे रिलेटेड है। फोर्थ पॉइंट है whether there are reasons to accept the version that he acted with care and caution. क्या कोई वहाँ पे रीजंस थे जिससे पता चलता है कि वो उसने एक्ट किया केयर एंड कॉशन में। एंड लास्टली है whether there is a preponderance of probability that the accused acted in good faith. ठीक है, प्रीपॉन्डरेंस ऑफ प्रोबेबिलिटी आप लोग देख लेना कि उस इंसान ने क्या किया है, गुड फेथ में एक्ट किया है कि नहीं, प्रोबेबिलिटी अराइज हो रही है कि नहीं, कि हाँ ये तो सोशल वर्कर है, ठीक है, in all probability he will do that, ठीक है, आपको पता है। तो I hope आपको ये वाला पोर्शन समझ में आया हो। नेक्स्ट इसके बाद हम एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डील करते हैं।
जो कि है वाइकेरियस लाइबिलिटी से रिलेटेड। ठीक है, वाइकेरियस लाइबिलिटी किस चीज में? अरे यही डिफेमेशन से रिलेटेड वाइकेरियस लाइबिलिटी। अब इसमें आ, केस है मोहम्मद अब्दुल्ला खान वर्सेस प्रकाश के। कब का है ये केस? 2018 का केस है, रिसेंट केस है, सॉरी 2018 का केस है, रिसेंट केस है। अब इसमें क्या हुआ था, the case examined the application of vicarious liability principle in the offence of criminal defamation. ठीक है, अब इसमें मैं आपको एक सिंपली फैक्ट्स बता देती हूँ, तभी आपको समझ में आएगा। कंप्लेन देखो इसमें क्या थी, कंप्लेन फाइल की गई थी सेक्शन 500, 501, 502 में IPC के under against the respondent who was the sole owner of the newspaper called Jaya Kiran. अब सेशन कोर्ट ने क्या किया दिया, डिसमिस कर दिया। कंप्लेनेंट क्या, high court, obviously high court जाएगा 482 में। हाई कोर्ट ने क्या किया, held that the complaint registered defamation can only be filed against the editor of the newspaper and not against its owner as there is not any concept of vicarious liability. उन्होंने बोला न्यूज़पेपर के अगेंस्ट मत करो, सिर्फ उसके जिसने टाइप किया है, जिसने लिखा है उसके अगेंस्ट करो, भाई ऐसा तो होना नहीं चाहिए। फिर उसके बाद क्या गया था, it was observed by the high court that it punishment would be announce for the owner then it would lead to miscarriage of justice. फिर उसके बाद अपील कहाँ गई, अगेंस्ट हाई कोर्ट के अगेंस्ट गई कहाँ, सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के जजमेंट को सेट असाइड कर दिया और उसमें सीधा सीधा बोला, क्या बोला, फर्स्ट थिंग, सबसे पहली चीज, extent of applicability of the principle of vicarious liability in criminal law, particularly in the context of the offences relating to defamation, requires a serious examination in appropriate case because the owner of the newspaper employs people to print. ठीक है, वो क्या है, एम्प्लॉयर है। ठीक है, उन्हीं ने बोला है प्रिंट करो, पब्लिश करो, सेल करो फॉर फाइनेंशियल गेन। उसका क्या हो रहा है, फाइनेंशियल गेन हो रहा है। ठीक है, नेक्स्ट थिंग उन्होंने क्या बोली, It is made distinct in this case that both owner and printer of the newspaper and the persons who offer to sell could be liable for the offense of defamation under section 501 of IPC. ठीक है, 501 में क्या है, इन सबको लायबल किया जाएगा। ठीक है, तो I hope आपको ये समझ में आया हो vicarious liability of defamation. Next and last इसमें बस एक पॉइंट बचा है, वो है पनिशमेंट से रिलेटेड। ठीक है, पनिशमेंट फॉर डिफेमेशन। ठीक है, यहाँ पे एक अलग से आप लिख लो पनिशमेंट, क्योंकि अगर वो टॉपिक नहीं कवर हुआ तो कोई मतलब नहीं है ना इसको कवर करने का। सेक्शंस 500, 501, 502 क्या बताते हैं, पनिशमेंट बताते हैं। 500, 501, 502, 499 अभी हमने डिस्कस किया है इतनी देर में। 500, 501, 502 जो है पनिशमेंट बताते हैं। According to these provisions, following offences are punished with simple imprisonment for a term which may extend to 2 years or with fine or with both. क्या है, सिंपल इम्प्रिजनमेंट है, 2 इयर्स है और फाइन है।
ठीक है, दो साल की सजा। पहला क्या है? डिफेमिंग अनदर पर्सन, दूसरा है प्रिंटिंग और engraving material, defamatory material, third है सेल। पहला क्या है? डिफेमिंग, दूसरा क्या है? प्रिंटिंग, तीसरा क्या है? सेलिंग, डीपीएस। ठीक है, आप पहले बोलोगे, बोलने के बाद प्रिंट करोगे, प्रिंट करने के बाद सेल करोगे, ये सारी चीजें हो गई है। ठीक है, तो आई होप आपका ये वाला पोर्शन कवर हो गया हो। अगर नहीं हुआ है तो प्लीज do comment, और इसके साथ ही साथ आप वो वीडियो देख लेना। आई, I know ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया है, बट नोट्स प्रोवाइड करना इज मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। साथ ही साथ मैंने आपको सारे केस लॉज कवर करवा दिए हैं, डिस्क्रिप्शन पे आप लोग देख लेना एक बार उस वीडियो का लिंक, प्लस और चीजें मैंने केस लॉज वगैरह जो है आपको नीचे मेंशन कर दी हैं। तब तक के लिए please do like, share, comment and please do subscribe. Thank you.